आज किस वीडियो में बात करेंगे कि आप Angel Broking के साथ कैसे फ्री में अपना Demet Account ओपेन कर सकते हैं इस वीडियो में स्टेप बाइस टेप लाइप प्रूफ के साथ बात करेंगे तो प्लीज इस वीडियो को जोज़़र एक लाइक कर दिछेगा सो अपसे चानल में शेर मार्केट से लेटेड भी वीडियो साएंगे तो शेर मार्केट में सबसे पहला स्टेप होता है कि आपके पास एक Demet Account होना चाहिए तो मैं आपको recommend करूंगा Angel Broking ये कोई sponsor वीडियो नहीं है personally खुद में यूज़ कर रहा हूँ that's why मैं आपको recommend कर रहा हूँ तो step बहुत ही simple होगा अभी एक offer भी चल रहा है अगर आप video के description वाले link से account open करते हैं तो आपका अभी account free open किया जाएगा और एक साल का कोई भी maintenance charge नहीं लिया जाएगा जो कि something 400-500 होता है एक साल का maintenance का वो first year के लिए नहीं लिया जाएगा तो बहुत ही बड़ा opportunity है कि अभी आप account open करवा लिजे तो वीडियो के description में जाएगे एक link मिलेगा उसमें आप click करेंगे तो इस तरीके का interface आएगा सबसे पहले आप यहाँ पे अपना नाम डालेंगे mobile phone number डालेंगे city select करेंगे उसके बाद फिर apply name में click करेंगे अगले option में आपके mobile phone number में एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पे fill up करेंगे और just यहाँ पे submit पे click करेंगे जैसा आप यहाँ पे submit पे click करते हैं अगले option में कुछ details आपको भरना होगा जैसे कि सबसे शुरुवात में आपको अपना date of birth भरना है date of birth डालने के बाद option मिलेगा pen card number डालने का pen card number डालेंगे उसके बाद फिर एक email id यहाँ पे डालेंगे pen card और date of birth मैच होना चाहिए जो pen card में है वही same detail आपको यहाँ पे डालना है जैसा आप यह details fill up करेंगे अगले option में आपको bank account number डालने का मिलेगा तो आप अपना bank account का number डालेंगे और जो IFSC code है आपके bank का उसी को यहाँ पे डाल करके just यहाँ पे आप submit पे click कर लेंगे अगले interface में आपको personal detail डालना है जिसमें सबसे पहले आपका जो भी annual income है वो आप select करेंगे occupation select करेंगे कि आप occupation क्या करते हैं उसके बाद आपके fathers का first और last name यहाँ पे automatic fill up होगा just आप यहाँ पे proceed पे click कर लेंगे proceed में click करने के बाद कुछ documents आपको submit करना होगा जैसे कि सबसे पहले pen card आप pen card का एक photo click कर सकते हैं photo click करने के बाद यहाँ पे upload पे click करेंगे और फिर pen card को यहाँ पे upload कर लेंगे उसके बाद फिर client signature इसमें आप किसी भी white paper में एक signature कर लेंगे इसका फिर photo click करके यहाँ पे upload कर लेंगे उसके बाद फिर आपको cancel check डालना है तो cancel check आपको उसी bank का डालना है जो आपने शुरुवात में यहाँपर डाला था bank detail डाला था तो उसी bank आप cancel check यहाँ पे upload कर लेंगे cancel check आपको पता नहीं क्या होता है तो आप वीडियो सर्च कर सकते YouTube में बहुत सारे मिल जाएंगे check में जो है उपर में cancel लिख करके दो line है आपको डालना होता है वही आपका cancel check हो जाता है उसके बाद bank statement upload करने का option मिलेगा यह optional है अभी आपको डालने की जरुवत नहीं है जस्ट आप यह सारा document upload करने के बाद आप यहाँ पर प्रोशीट पर क्लिक करेंगे अगले interface में यहाँ पर NSDL का website खुल करके आएगा इसमें आपको e-sign करना होता है जिसमें आप अपने अधार card का number डालेंगे और यहाँ पर send OTP में क्लिक करेंगे तो आपके अधार card से जो भी mobile phone registered होगा उसमें एक OTP आएगा उस OTP को आपको यहाँ पर fill up करना है और just submit पर क्लिक करना है submit में क्लिक करने के बाद अगले option में आपको 10 second का अपना video record करना है यह बहुत ही simple step होगा यहाँ पर start recording में यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको सबसे पहले अपने camera का permission देना है और just आप जैसे यहाँ पर इस तरीके से simple खड़ा रहेंगे कोई भी आपको activity करने की ज़रुवत नहीं है बस आप ऐसे खड़ा हो करके वो 10 second capture कर लेगा आपका video और यह अपने server में upload कर लेगा फिर आप यहाँ पर submit पर क्लिक करेंगे तो आपको एक notification आ जाएगा कि आपका application submit कर लिया गया है और within two days के अंदर आपको client id और आपके password को send कर दिया जाएगा तो मेरे case में 5 minute के अंदर ही client id और password आ गया client id और password का है मैं बताता हूँ अभी क्या है कि आपका dmate account open हो चुका है अगर आपको client id और password आ गया that means आपका dmate account open हो गया है अब आप क्या करेंगे play store में जाएगे angel broking का app download करेंगे वहाँ पे आपको login करने का option मिलेगा जिसमें आपको user id के जगा में client id डालना है और password के जगा में जो password आपको भेजा गया है वो password डालके submit पे click करेंगे तो सबसे पहले आपको password regenerate करने का option मिलेगा यानि कि फिर से आप अपने मर्जी के हिसाब से password बना सकते हैं पासवर्ड यहाँ पे अपने मर्जी के हिसाब से बना लेंगे यहाँ पे pin select कर सकते हैं fingerprint वाला भी कर सकते हैं ताकि बार बार आपको password डालके login करने का नाम बने तो इस तरीके से आप यहाँ पे angel broking के app में login कर जाते हैं अगला वीडियो में बना के दूँगा कि angel broking के app का interface क्या है किस options का क्या work है कैसे share buy करना है कैसे sell करना है तो वो वीडियो में बना के दूँगा तो कोई भी tension भी बात नहीं वीडियो के description चेक कर लिएगा वो वीडियो जब भी आएका उसका link में वीडियो के description में दे दूँगा तो यही था आज की वीडियो मैंने आपको live process के साथ दिखाया कि आप angel broking के साथ demate account कैसे open कर सकते हैं अभी बहुत ही बड़ा offer चल रहा है वीडियो के description वाली link से account open करते हैं तो एक साल का कोई भी चार्ज नहीं देना है account open करने का भी कोई चार्ज आपको यहाँ पे नहीं देना है और एक साल आप बिल्कुल free में use कर सकते हैं वैसे इनका एक साल के बाद something 400 से 600 के बीच में annual maintenance चार्ज होता है तो I think so आप एक साल इतना investment करके बना लोगे कि 400-500 इसली दे पाऊगे कोई tension ओली बात नहीं है एक बात आप ध्यान रखेगा कि angel broking में अगर आप delivery में trading करते हैं तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है तो मैंने बहुत ही जी से step में समझाने कोशिश किया हूँ अगर वीडियो जारा भी helpful लगे प्लीज वीडियो को like करेगा इसी तरीके से informative वीडियो के लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं कोई डाउट बसता तो comment करना ना भूले और ज्यादा करके मैं share market related वीडियो अपने second channel में upload करूँगा जो टेकी कैफी नाम है उस channel को जाके subscribe कर लिजएगा क्योंकि इस channel में I think सुबहुत सारा लोग interested नहीं भी हो सकते हैं तो मैं उसी channel में regular content upload किया करूँगा तो उस channel को subscribe भी कर लिजएगा सुमेटरों साथ तब तक लिजाए हिंद जाए बारत